कांग्रेस सहित करीब डेढ़ दर्जन विपक्षी दलों की बैठक 23 जून को पटना में हुई थी। इस बैठक में 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी का मुकाबला एकजुट होकर करने को लेकर संकल्प लिया गया था। अब विपक्षी दलों की अगली बैठक के लिए कांग्रेस को नेतृत्व करने के लिए कहा गया है। ये बैठक पहले 13 और 14 जुलाई को बेंगलुरु में बुलाई गई थी, लेकिन फिर इसके टलने की खबर आई। तो अब कब होगी विपक्षी दलों की बैठक, देखते हैं ये रिपोर्ट। 23 जून को पटना में विपक्षी दलों की बैठक में एकजुट होकर चुनाव लड़ने पर सहमति बनी और इसके बाद कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने दूसरी बैठक शिमला में 10 से 12 जुलाई को होने का ऐलान भी कर दिया। लेकिन 29 जून को एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि मौसम संबंधी परेशानियों के चलते बैठक शिमला की जगह बेंगलुरु में 13 से 14 जुलाई को होगी, लेकिन अब इस मीटिंग को टाल दिया गया है। बैठक टालने के पीछे कारण बताया जा रहा है कि कर्नाटक और बिहार में विधानमंडल का सत्र चल रहा है, जिस वजह से जेडीयू और आरजेडी ने तारीखों में बदलाव की मांग की थी। कर्नाटक कांग्रेस के नेताओं ने भी तारीखों में बदलाव की मांग की थी, जिसके बाद विपक्षी नेताओं से चर्चा कर नई तारीख तय की गई है। कांग्रेस के महासचिव K C Venugopal ने कहा कि विपक्षी दलों की मीटिंग का आयोजन बेंगलुरु में 17 और 18 जुलाई को किया जाएगा। वेणुगोपाल ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि बिहार की राजधानी पटना में सभी विपक्षी दलों की जबरदस्त कामयाब बैठक के बाद अगली बैठक अब 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में होगी। हम फांसीवादी और अलोकतांत्रिक ताकतों को हराने और देश को आगे ले जाने के लिए एक मजबूत दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के अपने अटल संकल्प पर कायम हैं। विपक्षी दलों की बैठक के दो दिन बाद यानी 20 जुलाई से संसद का मानसून सत्र भी शुरू हो रहा है। ऐसे में बेंगलुरु में होने वाली बैठक में संसद सत्र को लेकर भी रणनीति तैयार हो सकती है। db live ki report.